Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ frillwalibaju बनाने का सबसे आसान तरीका। वैसे तो frillwalibaju बहुत से अलग-अलग डिज़ाइन से बनती हैं, लेकिन आज की वीडियो में आपको सबसे आसान तरीका मैं सिखाने जा रहा हूँ। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ, अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इस तरह की जो बाजू होती है इसे बोलते हैं फ्रिल वाली स्लीव्स। तो दोस्तों ये जो फ्रिल स्लीव्स होती है ये होती है एल्बो तक, यानी कोहनी तक। तो सबसे पहले जो भी आपका बाजू का नाप है, आपको बाजू की कटिंग कर लेनी है। नॉर्मल तरीके से हम बाजू की कटिंग करेंगे। ये देखिए, ये बाजू का जो कपड़ा है इसको मैंने इस प्रकार से डबल करके रखा हुआ है और जो भी आपका बाजू का साइज़ हो उस अकॉर्डिंग आपकी कटिंग कर लें। यहाँ से आपको तीन इंच डाउन करना होता है। और जनरली जो बाजू की लंबाई होती है वो होती है ग्यारह या फिर बारह इंच के करीब एल्बो जो स्लीव्स होती हैं। तो इसकी जो लंबाई है दोस्तों मैं रखूँगा साढ़े ग्यारह इंच। आगे से इसकी जो मोहरी है वो है ग्यारह इंच, ग्यारह का आधा होता है साढ़े पाँच। ये साढ़े पाँच पे मैंने निशान लगा दिया। और जो मैं स्लीव्स बना रहा हूँ इसका जो तैयार जो आर्म होल का नाप आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है साढ़े सात इंच। इस प्रकार से आपको क्रॉस में लेना है। और ये मैं केवल एक अंदाजे से ही बना रहा हूँ, बाकी जो भी आपका मेजरमेंट हो आप उस अकॉर्डिंग बना लें। और इस निशान को जाके नीचे इसमें मिला देंगे, ठीक है। अब इसकी दोस्तों मैं पहले कटिंग कर लेता हूँ। इस निशान पे तो सिलाई आ जाएगी और इसके अलावा ये जो लंबाई का निशान है यहाँ से आपको आधा इंच एक्स्ट्रा लेना होता है मार्जिन के लिए। तो ये तो हो गई बाजू की लंबाई। अब दोस्तों जो मेन बात होती है इसके अंदर वो होता है इसका आगे का जो फ्रिल वाला पार्ट होता है। उसके लिए दोस्तों आपको एक चौकोर कपड़ा लेना होता है। ये देखिए, ये एक चौकोर कपड़ा मैंने बिल्कुल ले रखा है और इस चौकोर कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना होता है। ये देखिए, इसको बिल्कुल बराबर फोल्ड करना है इस प्रकार से। और कपड़े की जो लंबाई और जो चौड़ाई है दोस्तों वो लगभग आपको सत्रह अठारह इंच के करीब रखनी होती है। वो मैं आपको मैं नाप के दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसकी जो टोटल इस प्रकार से जो लंबाई है अट्ठारह इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो भी लगभग अट्ठारह इंच के करीब है। और इसको बिल्कुल बीचों बीच सेंटर से आपने पकड़ना है। ये देखिए, सेंटर से पकड़ के इसको बिल्कुल इस प्रकार से स्क्वायर बना लेना है। अब दोस्तों बात है कि इस के आगे जो फ्रिल वाला पार्ट है वो आपको कितना बड़ा रखना है। उसके लिए आपको क्या करना है, इस कपड़े को ऐसे रखने के बाद अब ये जो बाजू है ना ये वाली, अब ये बाजू इस प्रकार से है। अब इस बाजू को पहले कर लिया एक बार फोल्ड, उसके बाद इसे दोबारा फोल्ड कर लें ऐसे।
अब इस फोल्ड कर रहे हो पार्ट को आपने क्या करना है, ये देखिए बिल्कुल बराबर रखना है इसको इस तरह से, इसके पास लेकर जाना है ऐसे, देखें बिल्कुल सेंटर में रखते हुए इसको आगे लेकर जाएं, ये यहाँ तक। अब ये देख लीजिए कहाँ तक ये पूरा आ रहा है, ये यहाँ से भी पूरा आ रहा है और यहाँ से भी पूरा आ रहा है। तो इस जगह पे आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है सीधा। अब ये जो सीधा निशान लगा है ना दोस्तों, ये वाला मैंने, इस सीधे निशान से आपको आधा इंच ऊपर कटिंग करनी है, देखें ठीक है, आधा इंच ऊपर कटिंग करनी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद जितनी भी बड़ी आप फ्रिल रखना चाहते हो उतना आप इसका निशान लगा लें। तो दोस्तों इसकी जो तैयार फ्रिल रखूँगा मैं वो रखूँगा छः इंच। तो किस प्रकार से रखना है आपको, ये देखिए यहाँ से आपको छः इंच पे निशान लगाना है, ये छः इंच पे निशान लगा दिया, एक निशान छः इंच पे आपको इधर लगाना है, एक निशान आपको छः इंच पे इधर लगाना है। अब इन निशानों को आपस में इस प्रकार से मिलाना है। तो ये तो हो गई इसकी तैयार लंबाई। और जब आप कटिंग करो तो कटिंग करते समय इसको आगे से एक इंच एक्स्ट्रा कट कर लें फोल्ड करने के लिए। अब दोस्तों इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, ये देखिए अब आपको इसका जो लुक कुछ इस प्रकार से नज़र आ रहा होगा। कहीं से हल्का फुल्का कोई अगर ट्रायंगल हो या फिर कोई कॉर्नर से निकला उसको सीधा कर लें। अब दोस्तों ये बिल्कुल स्क्वायर आपको नज़र आ रहा होगा, किसी भी जगह से आपको कटिंग करनी है। देखिए यहाँ से इसकी कटिंग कर देता हूँ। कट, कटिंग करने के बाद अब फ्रेंड्स ये देखिए, अब ये जो बाजू है इस बाजू के आगे आपको इसको रखना है इस प्रकार से। देखें आप इसको देखोगे ये बिल्कुल इसके बिल्कुल सेंटर में रखने के बाद ना ये देखिए इस जगह से इसको पकड़ोगे तो बिल्कुल ये बराबर आएगा। लेकिन जब आप सिलाई लगाओगे तो आपको लग रहा है कि थोड़ा सा छोटा है, लेकिन दोस्तों छोटा नहीं आएगा, क्योंकि ये जो इसके जो बिल्कुल कॉर्नर वाले पार्ट्स हैं ना ये वाले, आपको मैं दिखा देता हूँ, ये वाले, क्योंकि ये बिल्कुल सीधे हैं। लेकिन जब इसकी हम स्टिचिंग करेंगे तो ये सीधे नहीं रह, रहेंगे, क्योंकि इसमें हम कट लगा के इसका जो ये जो हिस्सा है ना ये वाला, ये थोड़ा सा खुल जाता है। कैसे खुलेगा ये देखें, एक कट आपको इधर लगाना है, एक कट आपको इधर लगाना है और एक कट आपको इधर लगाना है। ये देखिए तो फ्रेंड्स कट लगाने के बाद अब जब आप इसे नापोगे बाजू की आगे मोहरी से तो बिल्कुल ही एकदम इक्वल आएगा, बिल्कुल बराबर आएगा और बहुत आसानी से सीधी आपकी सिलाई लग जाएगी। लेकिन दोस्तों सिलाई हम बाद में लगाएंगे, पहले इसमें क्या करते हैं, पहले इसमें अच्छा लुक देने के लिए अब आपके पास ऑप्शन मैं बताता हूँ क्या ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि आप चाहें तो इसके आगे पीको करवा सकते हो। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप इसे इस प्रकार से फोल्ड कर सकते हो। फोल्ड करना बहुत ज़रूरी है अगर आप पीको नहीं करवा रहे तो। इसको फोल्ड कैसे करना है, क्योंकि बिल्कुल राउंड में है, सर्कल में, तो पहले मैं आपको फोल्ड करना बताऊंगा और फोल्ड करने के बाद इसमें और भी ज़्यादा क्या क्रिएटिविटी कर सकते हो वो सारा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों अगर आप इसे फोल्ड कर रहे हो तो फोल्ड करते समय आपको एकदम डायरेक्ट इसे पूरा फोल्ड नहीं करना, पहले आपको सिंगल पार्ट फोल्ड करना है। देखिए इस प्रकार से इसको उठाएँ और सिंगल फोल्ड करें, किनारे पे बिल्कुल सिलाई लगानी है ताकि फोल्ड करने में कोई दिक्कत ना हो। ये देखें तो दोस्तों एक बार इसे जब आप फोल्ड कर लेते हो तो दोबारा फोल्ड करने में दिक्कत नहीं आती। ये देखिए बहुत आसानी से आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है और आपकी जो सिलाई बहुत आसानी से लग भी जाएगी।
तो दोस्तों इस पूरे सर्कल में मैंने इसमें ये सिलाई लगा ली है, आप देख सकते हो फिनिशिंग के साथ सिलाई लग चुकी है। अब सिलाई लगाने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको उठानी है बाजू। ये देखिए इसकी स्लीव्स है, स्लीव्स का आगे वाला पल्ला है ये। अब इसके ऊपर दोस्तों इसे आपने इस प्रकार से रखना है, ये देखें इस छोर को इधर रखेंगे। अब सिलाई देखें मैं कैसे लगाता हूँ, इसको बिल्कुल बराबर रखना है, यहाँ से बिल्कुल बराबर पकड़ते हुए, ये देखिए। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये सिलाई मैंने बहुत आसानी से लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद अब ये जो स्लीव्स है फ्रेंड्स, आपको कुछ इस प्रकार से इसका जो लुक है नज़र आएगा, आप देख सकते हो बहुत शानदार इसका जो है फ्रिल है इस प्रकार से बन रही है। लेकिन अभी बाजू बनी नहीं है, बहुत सारा काम अभी इसमें बाकी है। क्योंकि दोस्तों इस तरह से जब हम बाजू बनाते हैं तो ये देखिए आपको यहाँ पर भी कट लगाना होता है, ये देखिए क्योंकि यहाँ पर जहाँ कट लग रहा है इसको प्रॉपर स्पेस मिल सके तो इसलिए यहाँ पर भी कट लगा दें इस कट के साथ साथ में। अब फ्रेंड्स जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है वो है इस बाजू के अंदर आपको जो क्रिएटिविटी करनी है उसके लिए फ्रेंड्स ये देखिए आप अपनी चॉइस की कोई सी भी लेस इसमें लगा सकते हो। ये देखिए अगर आप पीको नहीं करवा रहे तो मैं इसमें जो लेस लगा रहा हूँ फ्रेंड्स वो लगा रहा हूँ मैं वाइट कलर की लेस। ये देखिए बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाती है। और ये जो आपकी सिलाई है ना, इसी सिलाई के ऊपर इस लेस को रखते हुए केवल एक सिलाई में आपकी जो लेस लग जाएगी और इस लेस को आपने यहाँ पर लगाना है। आप चाहें तो इस लेस को इस जॉइंट पर भी लगा सकते हो। ये कैसे लगेगा ये लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो केवल एक लेस लगाने से ही कितनी ज़बरदस्त क्रिएटिविटी हो चुकी है। ये बाजू में लेस लगा दी है मैंने दोनों जगह, ऊपर भी नीचे भी। आप अपनी चॉइस की कोई सी भी लेस लगा सकते हो, बहुत अच्छा इसके अंदर फ्रिल भी बन रहा है। लेकिन दोस्तों अभी इसमें लास्ट जो सिलाई रह गई ना ये वाली, अब इस सिलाई को भी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। बहुत ही आसान है, इस सिलाई को बस आप नॉर्मल तरीके से लगा लें। और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये, ये जो मार्जिन होता है ना ये वाला आपका, इस मार्जिन पे आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है। और सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर आपको हल्का सा कट लगाना होगा ताकि इधर खिंचाव ना पड़े। ये सिलाई लगाने के बाद, कट लगाने के बाद इसका जो फाइनल लुक आएगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो ये है इस बाजू का फाइनल लुक, पहना हुआ बहुत ही गजब का इसके साथ लुक भी आता है। इसे बोलते हैं frillwalibaju। और दोस्तों वैसे फ्रिल बाजू काफ़ी तरीके से बना सकते हो, लेकिन ये तरीका मुझे बहुत आसान लगता है। और ये देखिए कितनी फिनिशिंग इसके अंदर आई है, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है, काफ़ी अच्छी इसके अंदर ये गैदर्स भी बन रही हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया फ्रिल बाजू बनाने का बहुत ही आसान तरीका। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.